पर सब गाइस केसे आप आज हम दुराय सायब पीर बाबा के मजार पर है जो की कांट रोड परिस्तित है अज हमारा जो न्यू ब्लोग है आज हम आपको लेकर चलते हैं एक बहुती यूनिक जगा जो कि कभी आपने नहीं देखी होगी वह भी एक मजार ही है और गाइस हम रास्ता है यह कांट रोड की तरफ जा रहा है और हम इसी रास्ते से जाएंगे सीधा और जो आपको हम आपको एक सप्राइस देने वाले हैं हाला कि बहुत सारे यूट्योब रोने वीडियो डाली है लेकिन शेयर हम रहा कि कि यह कैसी जगा है यूटुब चेनर वाले हैं बहुत ही यूणिक जगा है आई गाइस हम आपको लेकर चलते हैं है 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 लो वाट वाइस कैसे हैं आप हम और तालीबाई दोनों साथ में जा रहे हैं आच्छे विलोग में यह हमारे तालीब भाई है तालीबाई कुछ बोलेंगे आप आप जरूर मैं ही कहीना चाहूँग के पुल पर आ गये हैं आप यह एक से देड़ किलोमेटर की दूरी पर बचा है आईए पहले महां कहीं नजारा कराते हैं आपको आईए गास आपको लेकर चलते हैं हौए काज थ्यल्कृ और अव्याल हमेटमं फेलНटी टरफ चल दिए हैं यह हमारे तालीबाई गाड़ी चला रहे हैं आप देखर होंगे और यह एपजवाथ तरफलर हीरा जा रहा है हम जो मजार की तरफ त्ल चलतो वह जा रहे हैं आप देख रहे होंगे की है रोडे जो के त्रफ जाता है हैं यह थे की आपने यह इद माड़ी है ऑफ देख रहे होंगे यह उदी माड़र दche kann no री और रितो किसे अगर कर दो और ड्र और काथ दो हुआ है आज थोड़ा गर्भी है कलका मौसम अच्छा था लेकिन कोई नहीं गाड़ी को गर्भी नहीं लगती फाइनली हम मजार के मोड़ पर आ चुके हैं और यह हमारी इद का है इद का है और यह अंदर के तरफ हम राश्टिक तरफ जा रहे हैं देखे कितना प्यारा रिव्यू इसका अब आपको दिखा रहा है कि यह जो प्याड़ है ने देखो कि यह अब हम आपको थोड़ा डिटेल भी हमें पता नहीं है कि कौन सा मजार है यह लेकिन हम एक दो बार आज चुके हैं नाम पढ़ेंगे तब बताएंगे आपको कि मजार कौन सा यह आप पेड़ देखे कितना विशाल है और इसको बर्गत का पेड़ बोरते हैं इसकी जो मतलब इसकी जो डालिया है बहुत ही लंबी लंबी है और यह हमारे तालीबाई तालीबाई आप भी कुछ दिखाईए गई समा चुके हैं अपने जो में पोईट हमने आपको बता कर दिखाएंगे तो अभी अंदर की तरफ चलते हूं और आपको थोड़ा मजार करना दारा दिखाते हैं आप हम आपको यहां की दिखाते हैं के पेड़ किस तरीके से है और कितना बड़ा है फिर हम आपको इसको सूम करकर फिर दूर से दिखलाएंगे यह दिखे हैं इसकी कि इसकी जो यह लट है अगर यह जमीन में दफन हो जाए तो यह आगे चलने लगता है यह वह पेड़ है कि देख रहोंगे एक जड़ तो बड़ी विशाल वो जो सामने जड़ है वो दिख रहे होगे आप आपको थोड़ा पास में दिखाते हैं देखें गाइस मैं समझता कि एक छोटा चोटा इतना काफी विशाल पेड़ है अगर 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 इसके दस आदमी एक साथ अगर ऐसे करके लग जाएंगे देखिए मैं ऐसे करके करता हूं तो नहीं अपने दस भी कवर नहीं कर पाने कि इतना बड़ा पेड़ है यह आप सोच नहीं सकते बहुत ज्य फिर फिर इसके बाद में इसकी जो शाखाएं है आप गाइस में दिखाता हूं आपको आई इदर पाई देखिए उसकी उफ़र से चलता हूं आ रहा है पेड़ इसकी शाखाएं यह जो शाखाएं इसको मिट्टी में दफन कर दिया पिर यह और आगर बढ़कर पिर आगर चलने लगता है गाइस देखिए आपको सबसे पहले पेड़ कर नजारा दिखाते हैं इसको थोड़ा सा फूरे ऐसे जूम करके दिखाते आपको फिर यह पर का आप देखिए कि यह हजारों की तादाद में इसकी शकाएं इसको हम अगर गिनने लगे तो हजार से जाधे ही कि देखिए बल्बी कमनी होने कि यह शकाएं ऐसी है अगर आगे से चलते हुई चली आते हैं फिर यह देखिए बड़ा वाड़ा पेड़न है यह इसकी जड़े उपर को होता हुए आप देख रहे होंगे यह लेकर सब्सक्राइब दिखाई दिया है अब थोड़ा मजार का नजारा करा देते हैं तो आईए देखिए चलते हुए हम मजार की ओस माशल्लाब बहुत ही अच्छा है यहां पर देखने को मिलेगा आपको दीख लीजिए और ज्यारब भी कर लीजिए साथ ही साथ हुए है तोड़ा शूज बगेरा का देखना होता है है यहां पर दार्मी किस तहले अब देख सकते हैं पर देख सकते हैं काईज आप देख रहूंगा यह मजार है मजार के वारे मैं भी आपको पर नाम पढ़कर बताएंगे देखिए नो कज़े की मजार है माशालला बहुत प्यारा तो यह है आप देख रहूंगे कि कितना अच्छा रिव्यू इसका कि मंजार का यहां कहीन नाम लिखा हुआ रहा से यहां पर बहुत बहुत दूर से आते हैं कि आप दह रहूंगे कि इसका कितना प्यारा नजार आया कि मजार की साइड की जगाह यह मजार का पोटागेट यह मेंड़ बीच का तो यड़ह इस रहनेकी साइड की जगाह यह और यह इसके सामने हमारे टालीब भाई खड़े हैं हमने मजार का वीव्यू दिखा चुके हैं है है आगे है अब इस दो कि अब आप ने देखा तो आप ने देखा वह हमारे राजाबहाही ने काफी नॉलिज दिया आपको बताया, शाखाओं के बारे में बताया, मजार के बारे में बताया लेकिन शायद हम लोग एक नाम बगेरा बताना भूल गए है, मजार का क्या नाम है तो हम आपको बता देती हैं यहां पर लोग इसे नोगस पीर बाबा के नाम से जाने जाते हैं तो आप यहां पर आएं तो नोगस बाबा के नाम से यहां पर आएं नंगला आपको एड्रस भी बता दिया है कि नंगला गिराम लगता है याम रोहा के उसमें एक छोटा सा गिराम है और यहां पर आएं और इजारत आप आ सकते हैं यहां पर आपको यहां पर काफी करामात देखने को मिलेंगे और थोड़ा राजामाई आपको बताने की कोजिश करेंगे क्या आप यह बहुत अच्छी यह गया अगर आप यहां पर आना चाहें तो हमारी वीडियो में कमेंट कर गोटे पिर हम आपको इसका फुल एड्रिस बगरा दे देंगे अगर आप कहीं से अनशा है बहुत फोट दूर से आते हैं अपनी मुराद लेकर और उनकी मुराद पूरी भी होती है लुद कने हम से अब इसी साथ हम अपना फिरन आप हमारा आप हमारी वीडियोस देख रहे हैं हमारे चैनल लाइक करें सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेर करना ना खुच है प्रस्वाजी कहें होंगे थैंक्यू गाइड गया